नमो नमः विद्यार्थियों, आचार्य अन्नम भट्ट विरचित Tarkasangrah में जो पंच हेत्वाभास का निरूपण किया गया है वो हमारा पाठ्य विषय है और इनमें से हम तीन ही हेत्वाभास का अध्ययन पहले कर चुके हैं। आज बचे हुए दो हेत्वाभास के बारे में विवेचन करेंगे। तो पांच हेत्वाभास जो इस प्रकार थे: सव्यभिचार हेत्वाभास और विरुद्ध हेत्वाभास, सत्प्रतिपक्ष हेत्वाभास, असिद्ध हेत्वाभास, बाधित हेत्वाभास। सव्यभिचार, विरुद्ध और सत्प्रतिपक्ष, इनके भेद उपभेद सहित हम पूर्व में, पूर्व कक्षा में विवेचन कर चुके हैं। आज हम आते हैं असिद्ध जो हेत्वाभास है उसका अध्ययन करेंगे। विद्यार्थियों, हेत्वाभास जो हेतु का आभास है, हेतु जैसा लगता है लेकिन हेतु होता ही नहीं, क्योंकि असद हेतु होता है, उसको हेत्वाभास कहते हैं। और असिद्ध हेत्वाभास में जो सिद्ध नहीं होता है जो हेतु, वह असिद्ध हेत्वाभास कहलाता है। तो इसका अलग से लक्षण निरूपण न करते हुए आचार्य अन्नम भट्ट इसके भेद के साथ ही इसके लक्षणों का निरूपण किया है। उन्होंने कहा असिद्धस्य त्रैविध्यम, तीन प्रकार के असिद्ध होते हैं, असिद्ध के तीन भेद होते हैं यथाक्रम असिद्ध त्रिविधः आश्रयासिद्धः स्वरूपासिद्धः व्याप्यत्वासिद्धश्च। इसलिए असिद्ध का जब लक्षण निरूपण करने हम चाहें तो, तो यही आएगा कि आश्रया सिद्ध सिद्धादि अन्यतमत्वम असिद्धत्वम। आश्रय सिद्ध आदि माने आश्रया सिद्ध, स्वरूपा सिद्ध, व्याप्यत्व सिद्ध, इन तीनों में से कोई एक जो होता है वह असिद्ध नामक हेत्वाभास होता है। तो आश्रय सिद्ध पहला जो भेद है, तत्र आदाव उपस्थित त्यागाद मानाभाव न्यायन, पहले उपस्थित जो हुआ है उसका त्याग नहीं कर सकते, उसका ही विवेचन हम करेंगे तो करेंगे तो उसका सही नहीं रहेगा। यही हमारी परंपरा रही है, यही श्रृंखला रही है, यही क्रम रहा है, यथाक्रम हम विवेचन करते हैं। पहला आया आश्रय सिद्ध, उसका निरूपण करते हुए उसके उदाहरण पुरस्सर उसका विवेचन करते हैं। आचार्य अन्नम भट्ट कहते हैं आश्रय सिद्ध यथा गगनारविंदम सुरभि अरविंदत्वात् सरोजारविंदवत्। अत्र गगनारविंदम आश्रयः स च नास्ति एव। बोले गगनारविंदम सुरभि, आकाश में खिला हुआ कमल सुगंधित है। तो गगनारविंदम, ये पक्ष कह लो, इसको यही आश्रय है। जो पक्ष है वही आश्रय है और सुरभि यहाँ साध्य है और हेतु अरविंदत्व नामक हेतु है। ये जो हेतु हेतु नहीं है, अपितु असद हेतु हेत्वाभास है। कौन सा हेत्वाभास है? ना आश्रय सिद्ध नामक हेत्वाभास है। क्यों? नात्र गगनारविंदम आश्रय, या जो गगनारविंद आश्रय या पक्ष है सच नास्ति वो है ही नहीं। आकाश में कमल खिलता ही नहीं, तो जब खिलता ही नहीं तब वो कैसे सुगंधित होगा? और उसका हेतु आप अरविंदत्व नामक हेतु कैसे बनाएँगे? तो इस प्रकार ये हेतु नहीं है, ये हेत्वाभास है। कौन सा हेत्वाभास है? आश्रय सिद्ध नामक हेत्वाभास है। इस प्रकार दूसरा जो भेद आया स्वरूपा सिद्ध नामक हेत्वाभास है, उसका उदाहरण पुरस्सर उसका विवेचन करते हुए आचार्य भट्ट कहते हैं स्वरूपा सिद्ध यतः शब्द गुण चाक्षुषत्वा अत्र चाक्षुषत्वं शब्दे नास्ति एव शब्दस्य श्रावणत्वा। बोले शब्द गुण, शब्द गुण है, शब्द पक्ष है, गुण साध्य है, चाक्षुषत्व हेतु है। तो ये जो हेतु है ये हेत्वाभास है, हेतु नहीं है, हेत्वाभास है। कौन सा स्वरूपा सिद्ध हेत्वाभास, इनके स्वरूप में असिद्ध है, चाक्षुषत्व हो ही नहीं सकता किसका? शब्द का। इसलिए शब्द का जब चाक्षुषत्व नहीं है फिर उसको गुण कैसे कहेंगे? शब्द का जब चाक्षुषत्व नहीं है, पर चक्षुरिंद्र के द्वारा शब्द को देख नहीं सकते, वह उसकी क्षमता नहीं है, उसका सामर्थ्य नहीं है कि वो चक्षु इंद्रिय के द्वारा देखा जा सके, क्योंकि अत्र चाक्षुषत्वम शब्दे नास्ति, शब्द में नहीं है, क्योंकि शब्द से श्रावणत्वा, शब्द जो है तत्व है वो श्रवण इंद्रिय के द्वारा ग्राह्य है व दर्शनीय है या प्रत्यक्ष करने योग्य है, और चक्षुर इंद्रिय के द्वारा प्रत्यक्ष करने योग्य नहीं है। इस प्रकार स्वरूप में यह सिद्ध हो गया है हेतु, इसीलिए इसको हेत्वाभास कहेंगे, स्वरूपा सिद्ध नामक हेत्वाभास कहेंगे। किसको? चाक्षुषत्व नामक हेतु को। इसके बाद व्यापत्व सिद्ध नामक जो हेतु है वो हेतु नहीं है, वो हेत्वाभास है। व्याप्यत्व असिद्ध नामक शब्द लगा हुआ, इसलिए हेत्वाभास क्लियर है। व्याप्यत्व नामक असिद्ध हेत्वाभास है। तस्य लक्षणम उपाधि रूपम च किम, उसका लक्षण और उपाधि रूप क्या है उसको बताते हुए कह रहे हैं। बोले सोपाधिक हेतु व्याप्यत्व सिद्ध, जो उपाधि से युक्त होता है उसको व्याप्यत्व सिद्ध कहते हैं। उपाधि क्या है? न साध्य व्यापकत्व सती साधन अव्यापकत्व उपाधि, साध्य के व्यापकत्व होकर जो साधन के अव्यापकत्व होता है उसको उपाधि कहते हैं।
बोले ये कैसे होता है? न साध्य समानाधिकरण अत्यंताभाव प्रतियोगित्व साध्य व्यापकत्व। ये साध्य व्यापकत्व क्या है? साधन अव्यापकत्व क्या है? उसको समझा रहे बोले साध्य समानाधिकरण, साध्य के माने लक्ष्य के, प्रतिपाद्य के समानाधिकरण में रहते हुए उसके अत्यंत अभाव, उसका अधिकरण में रहकर अत्यंत अभाव के जो अप्रतियोगी है, वो साध्य व्यापकत्व कहलाता है। और इसी प्रकार साधन वत साधनवत निष्ठ अत्यंत अभाव प्रतियोगित्व साधना व्यापकत्व। बोले साधनवत, साधन से युक्त होकर साधन निष्ठ माने साधन युक्त अत्यंत अभाव, उसके अत्यंत अभाव के प्रतियोगी भाव को साधन व्यापक कहते हैं, साधन का व्यापक कहलाता है। तो साध्य व्यापक, साधन का व्यापक। उदाहरण से क्लियर हो जाएगा ये साध्य व्यापक क्या है और साध्य व्यापक क्या है और साधन अव्यापक क्या है। साध्य व्यापक क्या है और साधन अव्यापक क्या है। बोले उदाहरण यथा पर्वतः धूमवान वह्निमत्वम उपा वह्निमत्वात् इत्यत्र आर्द्रेन्द्र संयोग उपाधि। बोले पर्वतः धूमवान वह्निमत्वात्, ये जो वह्निमत्वात् प्रयोग कर रहे हैं ये हेतु नहीं है, हेत्वाभास है। कौन सा हेत्वाभास है? व्यापत्व नामक हेत्वाभास है। क्यों है व्यापत्व नामक हेत्वाभास? क्यों है ना? उपाधि से युक्त है हेतु। उपाधि क्या है? ना आद्रेंद्र संयोग उपाधि। यहाँ जो आद्रेंधन का संयोग होना उपाधि है। भाई पर्वतो वन्नीवान धूमवत्वात्, वो जो धूमवत्व हेतु है तो हेतु है, क्योंकि सद हेतु है। परंतु पर्वत धूमवान वन्नीवत्वात्, जब पर्वत पक्ष हो जाएगा, धुआँ साध्य हो जाएगा और बन्नी हेतु हो जाएगा, तब हेतु नहीं कहलाएगा, हेत्वाभास कहलाएगा। अगर पर्वत पक्ष है और बन्नी साध्य है, धुआँ हेतु है, तब तो हेतु है। लेकिन धुआँ की जगह यदि बन्नी को हम हेतु बना दें तो फिर वहाँ धूम को साध्य बना करने के लिए वहाँ बन्नी मत्व होना वो हेत्वाभास कहलाएगा, व्याप्यत्व नामक हेत्वाभास। ये कैसे हुआ? ना आद्रेंद्र संयोग नामक उपाधि से युक्त है। आद्रेंद्र माने गीली लकड़ी का संयोग। जब पर्वत में धुआँ उठ रहा है, ज़रूर आग होगा, तो धुआँ क्यों उठ रहा है? आग क्यों नहीं, आग क्यों नहीं होगा? ना यहाँ गीली लकड़ी में आग लगी हुई है तो वह उसकी वजह से धुआँ उठ रहा है, अग्नि का प्रज्वलन नहीं हो रहा है। यथा तथा ही वैसे ही यत्र धूम तत्र आद्रेंधन संयोग इति साध्य व्यापकत्व। ये जो साध्य व्यापकत्व साधन व्यापकत्व उसको समझाते हुए उस पर दृष्टिपात करते हुए अन्नम भट्ट करें, जैसे ही जहाँ जहाँ धुआँ वहाँ वहाँ क्या है? आर्द्रेंद्र संयोग। जहाँ धुआँ होगा, वहाँ आर्द्रेंद्र संयोग। जैसे यत्र धूम तत्र बन्नी, वो साहचर्य नियम होता था। हम्म वो उपाधि नहीं है, साध्य व्यापकत्व वाली बात नहीं। लेकिन यत्र धूम तत्र आर्द्रेंद्र संयोग, जहाँ धुआँ है, वो ज़रूर आर्द्रेंद्र संयोग है। इस प्रकार साध्य व्यापकत्व हुआ और यत्र बन्नी तत्र आर्द्रेंद्र संयोग नास्ति। भले जहाँ बन्नी है, जहाँ आग है, वहाँ आर्द्रेंद्र संयोग नहीं है। ये साधन अव्यापकत्व है। अयोगोलोके आर्द्रेंद्र संयोग संयोगाभावात इति साधन व्यापकत्व। अयोगोलके, लेकिन लोहे का जो गोला है वो भी अग्नि है, प्रज्वल आग उसमें हाथ लगा तो जल जाएगा, लेकिन आर्द्रेंद्र संयोग का अभाव है, इसलिए साधन अव्यापकत्व है वो। वो साध्य व्यापकत्व हो गया, यत्र धूम तत्र अग्नि इंद्र संयोग इति साध्य व्यापकत्व, यत्र बन्नी तत्र आर्द्र संयोग नास्ति। अयोगोलके आर्द्रेंद्र संयोग अभावात साधन व्यापकत्व। ये साधन व्यापक कहा क्योंकि वहाँ बन्नी है, वहाँ आर्द्र संयोग, आर्द्रेंद्र संयोग नहीं है, गीली लकड़ी का संयोग नहीं है लोहे में, अयोगोलक में, तपे हुए अयोलोक गोलक माने लोहे का गोला। एवं साध्य व्यापकत्व श्रुति साधन व्यापकत्वात् आद्रिन आद्रिंधन संयोग उपाधि। इस प्रकार साध्य व्यापकत्व होकर साधन व्यापकत्व को क्या कहते हैं? आद्रिंधन संयोग कहते हैं, और यही उपाधि है। सोपाधिकत्वात् बन्नीमत्व व्यापकत्व व्यापत्वा सिद्धम। और उपाधि से युक्त होने के कारण जो बन्नीमत्व हेतु है वह हेतु नहीं है, वह असद हेतु है। इसी को हम कहेंगे व्याप्यत्व नामक हेत्वाभास, व्याप्यत्वा सिद्ध नामक हेत्वाभास। क्योंकि सोपाधिकम हेतु व्याप्यत्वा सिद्ध। उदाहरण बता दिया, पर्वतो धूमवान वन्निमत्वा। सोपाधिक लक्षण हुआ, सोपाधिक हेतु व्याप्यत्वा सिद्ध, और उदाहरण हुआ पर्वतो धूमवान वन्निमत्वा। जो वन्निमत्व हेतु है, हेतु नहीं है, अपितु असद हेतु है, जो कि व्याप्यत्वा सिद्ध नामक हेत्वाभास है। इसी प्रकार चार हेत्वाभास होने के बाद, चौथे के बाद पांचवा हेत्वाभास जो है वो है बाधित। बाधितस्य लक्षण उदाहरणम च। बाधित किसे कहते हैं और उसका उदाहरण क्या है, इसके निरूपण करते हुए नंबर कह रहे हैं, यस्य साध्याभाव प्रमाणांतरेण पक्षे निश्चित स बाधित। जिसके साध्य का अभाव प्रमाणांतरेण दूसरे प्रमाण के द्वारा पक्ष में निश्चित हो जाए, सह बाधित, वो बाधित नामक हेत्वाभास कहलाता है। यस्य साध्याभाव, जिसका साध्य का अभाव है, प्रमाणांतर से जिस के साध्य का अभाव, साध्य का अभाव तो ठीक है, लेकिन साध्य का अभाव अगर दूसरे प्रमाण से सिद्ध हो जाए, पक्ष में निश्चित हो, उसी पक्ष में निश्चित हो जाए, सबाधित, वो बाधित नामक हेत्वाभास कहलाता है। यथा बन्नीरनुष्ण द्रव्यत्वा इति अत्र अनुष्णत्वं साध्यं तदभाव उष्णत्वं स्पर्शन स्पार्शन प्रत्यक्षेन गृह्यते इति बाधितत्वं। पहले बन्नी अनुष्णः, ये कह दिया बन्नी अनुष्ण द्रव्यत्वात्, जो द्रव्यत्व हेतु का ये हेतु नहीं है, हेत्वाभास है, बाधित नामक हेत्वाभास है। क्यों न, ये जो साध्य है अनुष्ण, ये किसमें, पक्ष बन्नी में है। द्रव्यत्व हेतु के द्वारा अनुष्ण नामक जो साध्य बताया, साध्य को सिद्ध करने के लिए बताया, बन्नी अनुष्ण, बन्नी जो पक्ष है उस पक्ष में अनुष्ण जो साध्य है उसका अभाव उष्णत्व बन्नी में है। बन्नी उष्ण है, गर्म है, ठंडा होता ही नहीं। अत्र अनुष्णत्व साध्यम, ये जो अनुष्णत्व साध्य का तदभाव, उसका अभाव उष्णत्व स्पर्शन प्रत्यक्षेण गृह्यते, स्पर्श करने के द्वारा प्रत्यक्ष के द्वारा स्पर्श करने का जो प्रत्यक्ष है, हम छू करके हम देखते हैं भाई अग्नि गर्म है, ठंडा नहीं है, इस प्रकार शीतल नहीं है, इस प्रकार ग्रहण किया जाता है स्पर्शन प्रत्यक्ष के द्वारा, इस प्रकार वो बाधित हो गया। इसीलिए ये बाधित नामक क्या है, हेत्वाभास है। क्यों ना यहाँ साध्य, साध्य का अभाव, साध्य हुआ अनुष्ण, अनुष्ण का अभाव उष्णत्व, हाँ वो जो है उष्णत्व पक्ष हुआ बन्नी अग्नि, उस अग्नि तत्व में अनुष्णत्व क्या है ना, निहित है। तो इस प्रकार दूसरा जो है क्या है ना, निहित है, साध्य का अभाव पक्ष में होने की वजह से ये क्या हो गया ना, ये हेत्वाभास कहलाएगा, हेतु कहलाएगा नहीं है। विद्यार्थियों, इस प्रकार अनुमान प्रमाण के अंतर्गत जब हेतु की बड़ी महती भूमिका है, क्योंकि अनुमान प्रमाण को सिद्ध करने के लिए हेतु को बताया गया, हेतु हमेशा सद हेतु होना चाहिए, उससे अनुमान प्रमाण के माध्यम से अनुमिति नामक यथार्थानुभाव का सम्यक ग्रहण होगा। अगर नहीं होगा तो फिर वो हेतु हेतु नहीं कहलाएगा, वो हेतु असद हेतु कहलाएगा। असद हेतु होते ही उसको हेत्वाभास कहेंगे। तो इस प्रकार विद्यार्थियों, पदकृत्य अनुमान खंडम अनुमान प्रमाण खंड Tarkasangrahe तत्र विवेचितः आचार्येण अन्नम भट्टेन अनुमान प्र, अनुमान प्रमाण का निरूपण समाप्त हुआ। इसके पश्चात जो चार प्रमाण है, प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान और शब्द, हम अगली कक्षा में पुनः उपमान प्रमाण का अध्ययन करेंगे, विवेचन करेंगे। आज यहीं विराम लेते हैं। धन्यवाद।